हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका टारगेट एसएससी 2020 में। आज हम डिस्कस करेंगे, आज का जो टॉपिक हमारा है वो है इंग्लिश। और अगर आपका टारगेट जो है 80 प्लस का है इंग्लिश सेक्शन में, या फिर जो ड्रीम है स्टेनोग्राफर बनने का है, तो वीडियो लास्ट तक देखना और वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 100% इस वीडियो से कुछ आपको नया ज़रूर मिलेगा। तो इसके बाद आपको वीडियो क्या करना है, प्रैक्टिस करके देखना है, उसके बाद अपना स्कोर भी कमेंट करके बताना है, यानी इन क्वेश्चनों में से आपके कितने क्वेश्चन राइट हैं वो चीज़ आपको कमेंट में बताना है। तो स्टार्ट करते हैं आज का एरर नंबर फर्स्ट हमारा ये है, many firms fail because when they begin exporting they have not research the target markets और have not planned enough. Many firms यानी बहुत सारे जो फर्म हैं, फेल यानी फेल असफल हैं, because क्योंकि व्हेन दे बिगिन एक्सपोर्टिंग, जब जो है उन्होंने एक्सपोर्टिंग यानी निर्यात शुरू किया, they have not research the target markets, तो उनके पास उन्होंने क्या किया, रिसर्च टारगेट मार्केट का रिसर्च नहीं किया, और हैव नॉट प्लान्ड इनफ, और ना ही उनके पास कोई इनफ प्लान है। तो इसलिए वो टारगेट जो, आ, फे-, फेल फॉर्म्स थे बहुत सारे, वो फेल हुए। ना तो उन्होंने टारगेट मार्केट के बारे में रिसर्च किया, ना ही उनके पास कोई इनफ प्लान है। तो यहाँ पे देखिए, जब भी हैव यूज़ करते हैं हम, हैज़ या हैव, हमें पता है कि हैज़ या हैव के साथ हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं, ठीक है, वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं। और, और वाली कंडीशन हम तब लगाते हैं, यानी और का मतलब क्या है, या तो ये या फिर ये, यानी दोनों हमारे इक्वल होने चाहिए, ठीक है। और के बाद है प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, ठीक है, यहाँ पे लगी हुई है प्लांट, बट यहाँ पे देखोगे आप दे हैव नॉट रिसर्च, यहाँ पे जो हैव यूज किया है इसके साथ इन्होंने फर्स्ट फॉर्म यूज किया। अब यहाँ पे राइट क्या हो जाएगा, रिसर्च की जगह हो जाएगा हमारा रिसर्च्ड, तो हमारा क्वेश्चन जो है मीनिंगफुल बन जाएगा, यानी राइट हो जाएगा। तो ये यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी में एरर है, रिसर्च की जगह हमें रिसर्च यूज करना है, क्योंकि हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करते हैं और, और वाली कंडीशंस में दोनों हमारे पास सेम होने चाहिए। बात करते हैं सेकंड एरर नंबर सेकंड क्या कहता है, part of what a man learns will measurable as specific knowledge and skills while another part involves changes. एक पार्ट है, एक भाग है क्या मैन का, एक तो जो, जो भी लर्न्स करता है, लर्न उसने किया है वो क्या है, मेजरेबल होगा, एज जैसे स्पेसिफिक नॉलेज हो गया या फिर स्किल्स हो गया, वो क्या होगा, मेजरेबल होगा, जबकि अनदर पार्ट जो दूसरा पार्ट है उसमें क्या होंगे, चेंजेस होते रहते हैं, इन्वॉल्व्स चेंजेस यानी परिवर्तनशील वो होगा। एक पार्ट तो वह है कि जो भी स्पेसिफिक नॉलेज और स्किल्स होगा वो मेजरेबल होगा, ठीक है, जो भी वो सीखता है, और दूसरा पार्ट ये है कि उसमें चेंजेस होते रहते हैं। तो एक टाइप से ये चीज़ क्या है, एक फैक्ट की तरह है। और हमें पता है कि जो भी हमारे फैक्ट आते हैं, जितने भी आते हैं जो फैक्ट होते हैं, जो यूनिवर्सल ट्रूथ भी आप कहते हैं, वो हमेशा प्रेजेंट के इंडेफिनिट में होते हैं। या तो आप यूज़ करो इसमें इज एम आर, या फिर यूज़ करो नेगेटिव है तो डू या डज भी आप यूज कर सकते हो।
मैंने बोला जो भी फैक्ट होते हैं प्रेजेंट में होते हैं, या तो आप इज एम आर यूज़ करो या फिर आप यूज़ करो डू या डज को। अब यहाँ पे क्या करना है हमें, विल मेजरेबल को यहाँ पे रिमूव, विल को यहाँ पे से क्या करना पड़ेगा, रिमूव करना पड़ेगा। और विल की जगह अगर हम देखें तो what a man यहाँ पे यूज़ किया है, part of what a man, तो सिंगुलर फॉर्म को बताता है, तो यहाँ पे क्या आएगा, is measurable. Option number one में मिस्टेक हो जाएगा। एंड मिस्टेक क्या है, हमें फैक्ट है, ये एक टाइप से पूरा सेंटेंस हमारा फैक्ट को बताता है, और फैक्ट हमेशा हमेशा किस में होते हैं, प्रेजेंट के इंडेफिनिट में होते हैं, और निगेटिव आता है तो डू या डज not आप यूज़ करो। तो इज एम आर के अकॉर्डिंग हमारा सिंगुलर बता रहा है तो इज यूज़ करना पड़ेगा, यानी part of what a man learns is measurable right हो जाएगा। तो सेकंड एरर हो चुके हैं। किसी में भी डाउट उस चीज़ को पूछ लेना, एरर इसी लेवल के आने वाले हैं, या फिर आप कह सकते हो कि सभी इस लेवल के नहीं आने वाले, कुछ आपके इजी भी आएंगे। अगर टेन है, टेन में से फाइव आपके नॉर्मल आएंगे, जो कि आपको बेसिक रूल जो पता होना चाहिए उसके ऊपर आपने थोड़े से भी रूल अच्छी तरह पढ़ा है तो, और बाकी जो थ्री या फोर ऐसे होंगे जो थोड़ा सा आप अच्छे से पढ़ते हो तो वो चीज़ आप कर लोगे। थर्ड हमारा क्या कहता है, he exclaimed, he explained that the pillars of tribalism that humans rely on for security will all, would always counter any significant culture or social change. ठीक है, उसने एक्सप्लेन क्या किया था, जो पिलर्स मतलब क्या होता है, एक टाइप से जो विश्वास होता है, भरोसा होता है ट्राइबलिज्म का, ट्राइबल यानी जनजाति का, वो क्या कहते हैं, उनका जो विश्वास होता है that humans rely on, की वो क्या कहते हैं कि ह्यूमन जो रिलाई ऑन यानी निर्भर करते हैं फॉर सिक्योरिटी के लिए, वुड ऑलवेज वो हमेशा क्या होता है काउंटर यानी आ, क्या करते हैं, सामना करते हैं किस चीज़ का, एनी सिग्निफिकेंट यानी किसी भी महत्वपूर्ण, सिग्निफिकेंट आप कह सकते हो महत्वपूर्ण, कल्चर यानी कल्चर का और सोशल चेंज, जो चेंजेस होते हैं कैसे सोशल। अब यहाँ पे आप मीनिंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे देखिए, मीनिंग आप निकालोगे तो वैसा कोई गलती नहीं है, बट आप यहाँ पे देखोगे थोड़ा सा ये चीज़ है कि थोड़ा सा इसे अच्छी तरह पढ़ोगे तो चेंज आपको पता चल जाएगा यहाँ पे क्या एरर है। चेंज की बात करें या फिर कल्चर की बात करें, दोनों हमारे नाउन है, कल्चर नाउन हो गया एंड चेंज भी हमारा नाउन हो गया, बट सोशल क्या हो जाएगा, ये एडजेक्टिव हो जाएगा। सोशल क्या होगा, एडजेक्टिव होगा, सिंपल सी बात है। चेंज हो रहा है, कैसा चेंज हो रहा है, सोशल चेंज हो रहा है, तो सोशल इसकी क्वालिटी बता रहा है, तो ये नाउन है तो सोशल हमारा एडजेक्टिव हो जाएगा। बट चेंज हमारे दो टाइप के हो रहे हैं, एक हमारा सोशल चेंज हो रहा है और की कंडीशन में, यानी ये एक हमारा कल्चरल चेंज भी हो रहा है, बट कल्चरल तो हमारा नाउन हो गया एंड चेंज भी हमारा नाउन हो गया, इसका मतलब इस नाउन की क्वालिटी बताएगा एडजेक्टिव, तो ये कल्चर हमारा एडजेक्टिव फॉर्म वाला यूज यहाँ पे होना चाहिए। ध्यान देना, क्योंकि और के बाद या तो चेंज हो रहा है, दो टाइप के चेंज हो रहे हैं, एक सोशल चेंज हो गया तो दूसरा कैसा चेंज होगा, कल्चरल चेंज होगा, यानी एडजेक्टिव फॉर्म क्या होगा कल्चर का, कल्चरल यूज़ करना पड़ेगा यहाँ पे। ऑप्शन नंबर सी में मिस्टेक है, कल्चर को कल्चरल कर देना, यानी एडजेक्टिव की यहाँ पे डिमांड है, एडजेक्टिव का यूज़ करना पड़ेगा। चेंज हमारा पता है कैसे हो रहे हैं, दो चेंजेस यहाँ पे हो रहे हैं, एक सोशल चेंज तो दूसरा कौन सा चेंज हो रहा है, कल्चरल चेंज, यानी ऑप्शन नंबर सी में मिस्टेक है।
नेक्स्ट बात करें, there is a barrier, barrier मतलब एक बाधा है कि एमंग यानी बिटवीन, किसी के बीच में, अब बताना किस किस के बीच में। The egg head, egg head मतलब क्या होता है, एग हेड मतलब होता है बुद्धिमान, एंड the हाइपोलियो, इसका मतलब थोड़ा प्रोनाउंसिएशन सही से कर लेना, इसका मतलब H O I P O double L O I, इसका मतलब होता है जनसाधारण, आप कह सकते हो हिंदी में। And it will be lazy idealism to ignore it, और ये लेजी होगा आइडियलिज्म, ठीक है, कि इसे इग्नोर करना या आइडियलिज्म को इग्नोर करना ये बहुत ही ज़्यादा क्या होगा, लेजी होगा। तो ये क्या है, वहाँ एक बाधा है, किस किस के बीच बाधा है, या देखिए एंड है, एंड के बाद the egg है एक बुद्धिमान के बीच और दूसरा जनसाधारण के बीच। तो टोटल हमारे कितने हो गए, टू हो गए। एमंग हमें पता है दो से ज़्यादा होते हैं तो हम एमंग यूज़ करते हैं उनके बीच में, लेकिन दो के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, बिटवीन यूज़ करते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए में मिस्टेक है, एमंग की जगह आपको यूज करना है बिटवीन, क्योंकि बात कर रहा है the egg है एक बुद्धिमान के बीच में और द एक जनसाधारण के बीच में। तो ऑप्शन नंबर वन में मिस्टेक है, एमंग को ही आपसे एमंग की जगह आप यूज करो बिटवीन का, बाकी हमारा सेंटेंस राइट हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्रेडिट, यानी क्रेडिट जो बचत होती है, when used responsibly, जब हम इस रिस्पॉन्सिबली की तरह से यूज़ करते हैं, can achieve, एक अचीव कर सकते हैं a great number of positive things, यानी ये सकारात्मक थिंग्स को बहुत हम इन our life, अपनी लाइफ में हम सकारात्मक चीज़ों को क्या कर सकते हैं, अचीव कर सकते हैं, अगर हमने जो क्रेडिट है उसका रिस्पॉन्सिबली तरीके से यूज़ किया तो। सच एज एग्जांपल जैसे हम ले लेते हैं फाइनेंशिंग, जैसे हमारी फाइनेंशिंग होती है, यानी, अ, वित्त, वित्त समस्या जो होती है, वित्त, हाँ, जो ये फाइनेंशियल प्रॉब्लम जो भी हिंदी में आप कहोगे, and paying off our dream hybrid, और जो हमारे ड्रीम हाइब्रिड होता है उसमें भुगतान करना उन चीज़ों का, और कॉलेज ट्यूशन फ़ी, या तो आप भुगतान करते हैं, ठीक है, या तो कॉलेज ट्यूशन फ़ी देना होता है, या फिर जो भी हमारे घरेलू दैनिक चीज़ें हैं उन्हें खरीदने के लिए जो भी हम भुगतान करते हैं उस चीज़ को ये बता रहा है कि या जो हमारे जो क्रेडिट है उस टाइप को अगर हम रिस्पॉन्सिबली इस टाइप से उसका यूज़ करें तो। तो देखिए यहाँ पे एंड, जैसे और की कंडीशन में दोनों सेम होते हैं, ऐसे एंड के कंडीशन में। बाकी देखिए एंड के देखें तो एंड से पहले फाइनेंशिंग यूज़ करा है, तो एंड के बाद पेइंग यूज़ करा है, दोनों हमारे सेम है, एनजी फॉर्म वाले यूज़ हो रहा है। बट भुगतान करने को कभी भी हम पे ऑफ यूज़ करते हैं, पे ऑफ मतलब भुगतान करना, ओ एफ सिंगल एफ वाला नहीं डबल एफ वाला यूज़ करते हैं। पे ऑफ मतलब भुगतान करना, बट यहाँ पे क्या, क्या यूज़ करना पड़ेगा, ओ डबल एफ की जगह यूज़ करना पड़ेगा हमें ओ, ओ एफ की जगह यूज़ करना पड़ेगा ओ डबल एफ का, क्योंकि पेइंग ऑफ मतलब किसी चीज़ का भुगतान करना। तो यहाँ पे ओ एफ को हटा दो और इसकी जगह ओ डबल एफ यूज़ करो, बाकी सेंटेंस हमारा राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी में हमारी मिस्टेक थी, क्योंकि पे ऑफ मतलब होता है भुगतान करना, बट ऑफ कौन सा होता है, ओ डबल एफ वाला। नेक्स्ट बात करते हैं, कोई भी अगर डाउट रहता है तो उस चीज़ को पूछ लेना, वहाँ पे वो चीज़ क्लियर कर दूंगा आपके कमेंट में।
As with people some monkeys are lazy like those who sleep all day in the zoo and some were industrious. जैसे लोग होते हैं वैसे ही अब मंकी की बात करें कि कुछ मंकी क्या हैं, लेजी हैं, जैसे उनकी तरह जैसे जो कि sleep all day in the zoo, और कुछ जो है क्या करते हैं पूरे दिन जो है सोते रहते हैं। एंड सम, और कुछ क्या होते हैं इंडस्ट्रियस। इंडस्ट्रियस मतलब क्या होता है, मेहनती यानी हार्ड वर्किंग होते हैं, ठीक है। तो ये भी एक टाइप से फैक्ट है जिसकी वो बात कर रहा है, यानी सही बात भी है कि कुछ मंकीज़ क्या होंगे, ज-, जो लेज़ी होंगे, कुछ तो लेज़ी होंगे और कुछ ऐसे होंगे जो पूरे दिन जू में सोते रहते हैं, और कुछ ऐसे भी मंकीज़ होंगे जो कि हार्ड वर्किंग भी होंगे। तो यहाँ पे जब बात कर रहा फैक्ट की, और एक चीज़ आप देखोगे स्टार्टिंग से आर यूज़ कर रहा है, उसके बाद लाइक यूज़ कर रहा है, उसके बाद स्लीप यूज़ कर रहा है, सॉरी स्लीप यूज़ कर रहा है, आर स्लीप क्या बता रहा है प्रेजेंट को। तो यहाँ पे हमें वर यूज़ नहीं करना पड़ेगा, यहाँ पे क्या यूज़ करना पड़ेगा, प्रेजेंट का यूज़ करना पड़ेगा। तो सम के अकॉर्डिंग यहाँ पे आर यूज़ करना पड़ेगा। बाकी सेंटेंस सही है, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो राइट हो जाएगा as with people some monkeys are lazy like those who sleep all day in the zoo and some are industrious. कुछ मेहनती भी हैं उनमें, कुछ लेजी हैं और कुछ ऐसे हैं जो पूरे दिन जू में सोते रहते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर हमारा सी में मिस्टेक हो जाएगा, वर की जगह आर का यूज़ करना है। नेक्स्ट है the postman travelled by the cycle often wading through swamps और passed through jungles in order to reach the villages. Postman ने ट्रैवल किया था, देखिए साइकिल से, बाय the cycle, देखिए मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट, मोड जो मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट होता है आ, उससे पहले आर्टिकल दा यूज़ नहीं करा है, ठीक है। एक मिस्टेक आप कह सकते हो कि ऑप्शन नंबर वन में भी है कि आप आर्टिकल दा यूज़ नहीं करेंगे। और भी यहाँ पे मिस्टेक आप अगर हम देखें, देखें मैंने बोला था एंड और और की कंडीशन बहुत ज़्यादा आती है, एंड के साथ दोनों सेम होते हैं, ऐसी और के साथ भी हम जब भी बात करेंगे दोनों सेम चीज़ों की बात करेंगे। अब वो क्या कर रहा है, वेडिंग थ्रू स्वैम, स्वैम मतलब दलदल से होके भी जाता है, एंड क्या ये क्या यूज करना पड़ेगा, पासिंग थ्रू जंगल्स, और जंगल के होते हुए भी। तो, अ, पोस्टमैन जो है ट्रैवल करता है साइकिल से, लेकिन कभी कभार वो क्या करता है जंगल से, अ, सॉरी दलदल से होते हुए भी जाता है और जंगल से होते हुए भी जाता है, in order to reach the village, यानी विलेज तक पहुंचने के लिए। तो और की कंडीशन दोनों इक्वल होने चाहिए। यहाँ अगर यहाँ पे वेडिंग यूज करा है तो यहाँ पे क्या यूज़ करना पड़ेगा, उसे पासिंग यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है, पासिंग यूज़ करना पड़ेगा। दोनों कंडीशन हमारी सेम होती है, और का मतलब ही ये होता है या तो ये या ये, दोनों इक्वल चीज़ों की बात करता है। तो यहाँ पे पास जब वेडिंग यूज़ करा है तो पासिंग यूज़ करना पड़ेगा। ऑप्शन नंबर हमारा बी में मिस्टेक क्या हो जाएगा, पास डे नहीं आएगा बल्कि पासिंग थ्रू जंगल से यहाँ पे राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट हम बात करते हैं, no matter what Ashoka did is in his earlier years, in the ending he prove to be uncommonly virtuous and wise. ठीक है, मिस्टेक बता, नो मैटर, मैटर नहीं करता क्या चीज़, what Ashoka did in his early years, उसने अपने जो अर्ली ईयर्स थे उसमें उसने क्या किया था ये चीज़ मैटर नहीं करता है। ठीक है, in the ending he prove to be uncommonly यानी असामान्य रूप से वो क्या हुआ, साबित हुआ, कैसा, वर्चुअस, वर्चुअस मतलब एक टाइप से धार्मिक आप कह सकते हो, एंड वाइज, वाइज मतलब ईमानदार। वो लास्ट में कैसा प्रूफ हुआ, लास्ट में वो स्टार्टिंग में उसने जो कुछ किया वो मैटर नहीं करता, बट लास्ट में क्या हो गया, वो लास्ट में एक वर्चुअस और वाइज प्रूफ हुआ, साबित हुआ। तो लास्ट में यानी आखिरकार बोलो या फिर अंत में, तो अंत में या फिर आखिरकार, तो क्या यूज करते हैं, in the end, in the end use करते हैं, ना कि हम इन द एंडिंग। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर, आ, बी में मिस्टेक है, यहाँ पे इन द एंडिंग यूज नहीं करना पड़ेगा, यहाँ पे यूज करना पड़ेगा इन द एंड, यानी अंत में वो कैसा साबित हुआ, वर्चुअस एंड वाइज वो साबित हुआ। नेक्स्ट हम बात करते हैं, modern medicine has scored significant victories against both infection and trauma, the major causes of illness, ill health and death. जो मॉडर्न मेडिसिन्स यानी आधुनिक दवाइयाँ, उन्होंने जो है एक स्कोर किया, एक मतलब सिग्निफिकेंट विक्ट्रीज उन्होंने हासिल करी है, ठीक है, अगेंस्ट यानी किसके खिलाफ, दोनों के खिलाफ, दोनों किसकी की बात कर रहा है, इन्फेक्शन और ट्रॉमा के, ट्रॉमा मतलब मानसिक जो होता है आघात, उसके खिलाफ, ठीक है, इन्फेक्शन और, अ, ट्रॉमा के खिलाफ अगेंस्ट उन्होंने जो आधुनिक दवाइयाँ हैं उन्होंने क्या किया, एक विक्ट्री हासिल की है, आ, जो कि यानी जो कि मेजर कॉजेज होते हैं किस चीज़ के, ऑफ इल हेल्थ के और डेथ के। अब आप एक बात देखो, यहाँ पे मॉडर्न मेडिसिन्स आधुनिक दवाइयों की बात कर रहा है, मेडिसिन एक दवाई की बात नहीं कर रहा है, मेडिसिन्स क्या बता रहा है, प्लूरल फॉर्म को बता रहा है, सब्जेक्ट हमारा प्लूरल है तो सिंपल सी बात है हमारा जो वर्ब भी आएगा वो भी प्लूरल आएगा, तो यहाँ पे हैज़ यहाँ पे सिंगुलर थोड़ी आएगा, मेडिसिन्स है तो हैज़ की जगह क्या यूज़ करना पड़ेगा, हैव यूज़ करना पड़ेगा। ऑप्शन नंबर वन में मिस्टेक है, हैज़ को हटा के हैव यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा। तो modern medicines have scored significant victories, right हो जाएगा option number one. If life exist on Mars it is most likely to be in the form of bacteria buried deep in the planet's permafrost और lichens. If देखिए कंडीशनल सेंटेंस है, कंडीशनल सेंटेंस बहुत ज़्यादा आता है, इसके चार टाइप होते हैं, मैंने बता देता हूँ। टाइप जीरो, टाइप जीरो में होता है कि अगर कन-, एक साइड हमारा प्रेजेंट का इंडेफिनिट है, दू-, दूसरी तरफ प्रेजेंट का इंडेफिनिट होता है। टाइप वन क्या कहता है, एक तरफ प्रेजेंट का इंडेफिनिट है तो दूसरी तरफ हमारा फ्यूचर इंडेफिनिट होता है।
टाइप टू क्या कहता है, एक तरफ अगर हमारा पास्ट का इंडेफिनिट है तो दूसरी तरफ हमारा वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होता है। टाइप थ्री क्या कहता है, एक तरफ हमारा हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म है तो दूसरी तरफ हमारा वुड है प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म होता है। ये हमारा है टाइप वन का, टाइप जीरो का, ठीक है। तो ये वाला एरर है टाइप जीरो का, यानी एक तरफ हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट है तो दूसरी तरफ प्रेजेंट का इंडेफिनिट होगा। अब देखिए कैसे, if life exist on Mars, अगर जो लाइफ है वो एग्जिस्ट करती है मार्स पर तो क्या होता है, it is mostly like to be in the form of, तो ये किस फॉर्म में होता है, तो ये होता है एक बैक्टीरिया की फॉर्म में, ऐसे बैक्टीरिया जो कि, अ, एकदम गहराई में, अ, क्या हुए हैं, दबे हुए हैं, अ, इन द प्लानेट, प्लानेट पर। परमाफ्रोस्ट, परमाफ्रोस्ट का मतलब क्या होता है, बर्फ से ढका हुआ, परमाफ्रोस्ट मतलब बर्फ से ढका हुआ होंगे या फिर वो लिचेंस होंगे, ठीक है, या तो लिचेंस या फिर बर्फ से ढके होंगे प्लानेट में। इस फॉर्म में हमारी लाइफ होगी अगर, अगर लाइफ जो है एग्जिस्ट करती है कहाँ पे, मार्स में। अगर लाइफ एग्जिस्ट करती है मार्स में तो यहाँ पे आप मीनिंग के अकॉर्डिंग भी देखोगे तो यहाँ पे क्या आएगा, प्रेजेंट के इंडेफिनिट में आएगा, तो यहाँ पे प्रेजेंट के इंडेफिनिट में आएगा, इसका मतलब यहाँ पे क्या आएगा, if life exist हमारा राइट हो जाएगा, बाकी हमारा यहाँ पे एरर हो जाएगा ए पार्ट में। तो राइट क्या हो जाएगा, if life exist in sorry, uh, on Mars, यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट में क्या मिस्टेक है ये बताना आपको। नेक्स्ट हमारा कहता है can India, can India make it to a leadership position और will it be retained the fast train going slow image it always had. अगर इंडिया जो है एक लीडरशिप पोजीशन पे कर देती है खुद को, और या तो वो क्या करे या फिर वो क्या करती है, रिटेन will be retain, तो वो क्या करे रिटेन होगी या फिर वो रिटेन करेगी। आ, कैसे, fast train going how by going, fast train going slow वाली इमेज जो कि इसके पास हमेशा थी या फिर जो भी इसके, जो भी इसके पास हमेशा थी, इस टाइप की इमेज को क्या वो कर सकता है इंडिया एक लीडरशिप पोजीशन में खुद को, या वो बना सकता है खुद को एक लीडरशिप पोजीशन में, ये वो कह रहा है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एरर के अकॉर्डिंग और वाली कंडीशन मैंने बताया कि और वाली कंडीशन हमारी दोनों होती है। इधर देखोगे और वाली कंडीशन में तो क्या आएगा, विल इट बी रिटेन्ड, यानी पैसिव फॉर्म है। इधर वो पैसिव फॉर्म यूज़ कर रहा है और इधर वो एक्टिव फॉर्म यूज़ कर रहा है, कैन भी यूज़ नहीं कर रहा है, खाली कैन प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ कर रहा है। तो देखिए दोनों में से क्या होगा, या तो आप एक्टिव फॉर्म यूज़ करो या पैसिव। और की कंडीशन में देखिए अब तक हमने जितने भी और की कंडीशन देखी तो फर्स्ट वाले के अकॉर्डिंग सेकंड वाले को चेंज किया है। इसका मतलब जो यहाँ पे एक आप मीनिंग भी देखोगे तो यहाँ पे कोई भी एक्टिव पैसिव फॉर्म का कोई यहाँ पे यूज़ नहीं होगा, ये हमारा एक्टिव में होगा, यानी इसे यूज़ करना ये राइट हो जाएगा। Option number B will it retain यहाँ पे राइट हो जाएगा। क्या होगा, will it retain.
तो ऑप्शन नंबर रिटेंड की जगह रिटेन यूज़ करना एंड बी यहाँ से हट जाएगा, यानी ये भी हमारा एक्टिव फॉर्म में होगा अगर यहाँ पे हमने एक्टिव यूज़ करा है। बाकी इसका सेंस कोई भी पैसिव का यहाँ पे नहीं बन रहा है, एक्टिव में ही इसे यूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो बी है इसे हटा देना और रिटेंड को भी हटा देना, यहाँ पे क्या हो जाएगा, will it retain, यहाँ पे राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एक, ठीक है। तो नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट एरर क्या कहता है हमारा। फर्स्ट वाले में था if life exist, यहाँ पे फर्स्ट वाले में था, सेकंड वाले में था will it retain, and third वाला है the priest class took upon itself the monopoly of scriptural knowledge and interpretation of the same of its own advantage advantage यानी खुद के फ़ायदे के लिए कुछ पुजारी वर्ग, यानी पुजारी वर्ग के लोग जो हैं खुद के फ़ायदे के लिए क्या करते हैं, जो स्क्रिप्चुअल नॉलेज है उसका यूज़ करते हैं। स्क्रिप्चुअल नॉलेज मतलब धार्मिक जो नॉलेज होती है, तो स्क्रिप्चुअल मतलब धार्मिक जो ज्ञान होता है या जो धार्मिक चीज़ें होती हैं उनकी नॉलेज होती है, उसका वो अपने फ़ायदे के लिए यूज़ करते हैं कुछ पुजारी, आप कह सकते हो। तो यहाँ पे सभी पुजारी की बात नहीं कर रहा है वो, बट वो कह रहा है कि कुछ पुजारी वर्ग के ही लोग इस चीज़ का वो फ़ायदा उठाते हैं, क्योंकि नॉलेज जो स्क्रिप्चुअल नॉलेज उनको ज़्यादा होती है, तो इसलिए वो उनकी बात कर रहा है। तो यहाँ पे जब आप देखोगे ऑप्शन नंबर वन प्राइस ये क्या बता रहा है, एक नाउन पुजारी हो रहा है, क्लास हमारे क्या बता रहा है नाउन, तो दो नाउन हमारे एक साथ नहीं आ रहा है। जो कह रहा पुजारी वर्ग यानी क्लास कैसी, प्राइसली, यानी क्लास की जो विशेषता बताएगा वो फर्स्ट वाले के, यानी एक हमारा एडजेक्टिव फॉर्म में होना चाहिए। अब हम बोलेंगे पुजारी वर्ग, जो वर्ग है यानी क्लास की, क्लास क्या है नाउन, और इसकी जो क्वालिटी बताएगा वो क्या बताएगा प्राइस। तो इस प्राइस का हमें क्या करना पड़ेगा, इसका एडजेक्टिव फॉर्म यूज़ करना पड़ेगा। तो इसका एडजेक्टिव फॉर्म यूज़ क्या हो जाएगा, P R E S T L Y, priestly class, यानी जो पुजारी वर्ग है वो फ़ायदा उठा रहे हैं अपने फ़ायदे के लिए, वो यूज़ कर रहे हैं किसका, स्पिरिचुअल नॉलेज का, स्क्रिप्चुअल नॉलेज का। तो ये चीज़ हमारा ऑप्शन नंबर वन में प्राइस्ड को हटा के प्राइस्टली यूज़ करना, यानी प्राइस्ड का एडजेक्टिव फॉर्म यूज़ करना प्राइस्टली। ऑप्शन नंबर वन में मिस्टेक है, कोई भी चीज़ में डाउट हो उस चीज़ को पूछ लेना हर एक चीज़ को, बट मैं इस टाइप से बता रहा हूँ कि आपको समझ में आ जाए। हो सकता है किसी को समझ में ना आए, बट वो एक ही टाइप से समझ में नहीं आ सकता। वो ये है कि आपने जो बेसिक है अभी तक क्लियर नहीं करा अपना, तो इस वजह से हो सकता है कि समझ में ना आए। लेकिन जिन्होंने अपना ग्रामर रूल कर रहे हैं, ग्रामर रूल अच्छे कर रहे हैं, यानी कि जितने भी चैप्टर हैं वो पढ़ लिए हैं, तो उसे समझ में आ जाएंगे एरर। बट एरर में अभी इतना नहीं है। और वाली कंडीशन मैंने बताया कि और की कंडीशन में दोनों सेम होंगे, एंड की कंडीशन में दोनों सेम ऐड होंगे।
तो और और एंड वाले काफ़ी अभी तक आए हैं, बाकी नाउन एडजेक्टिव ऐसे ही कुछ आता है, ठीक है। अब बात करते हैं अगला, he said that, उसने कहा था कि he thought of politics right, उसने क्या किया था, पॉलिटिक्स के बारे में सोचा था, व्हेन, जब ही वॉज स्टडिंग इंटरमीडिएट, जब वो इंटरमीडिएट के स्टडी कर रहा था, तो that and that he had no fear of politics, और उसे जब उसे जो है जो पॉलिटिक्स है उसका डर नहीं था, ठीक है, और उसे पॉलिटिक्स का कोई डर नहीं था। तो उस टाइम पे वो क्या कर रहा था, वो सोच रहा था पॉलिटिक्स के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे अब सोचने के लिए क्या यूज़ करते हैं, कभी सोचने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, किसी चीज़ के बारे में सोचना, तो हम यूज़ करते हैं कभी भी थिंक ऑफ का, याद रखना थिंक ऑफ मतलब किसी चीज़ के बारे में सोचना, तो थिंक ऑफ यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे देखिए ओ एफ यूज़ करते हैं, ना कि ओ डबल एफ। तो यहाँ पे क्या आएगा, ओ एफ यूज़ करना पड़ेगा ओ डबल एफ की जगह, क्योंकि किसी भी चीज़ के बारे में सोचने को कहते हैं थिंक ऑफ, यानी ओ डबल एफ नहीं बल्कि ओ एफ यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन में मिस्टेक, तो इस टाइप की यहाँ पे मिस्टेक आती है। एरर हमारा इतना बड़ा है लेकिन आप सही से पढ़ोगे तो एरर हमारा छोटा हो जाएगा। तो इस चीज़ को थोड़ा देखना कि एरर की जो लाइनें हैं और तीन या चार लाइनें की होगी तो इसका मतलब ये नहीं कि वो एरर बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, बस वो डिपेंड करता है कि आप उस चीज़ को कैसे पढ़ते हो, उसका मीनिंग कैसे निकालते हो, और हर एक चीज़ को बारीकी से करना है। बाकी कोशिश टारगेट अपना रखना कि एरर दस के दस आपके राइट हो जाए वहाँ पे, और नो एरर वाला केस भी आपको ध्यान रखना, हर चीज़ में एरर नहीं निकालना है सेंटेंस में, नो एरर भी होगा उस चीज़ को भी ध्यान रखना। नेक्स्ट बात करते हैं, while provisions on equality and non-discrimination would promote equal opportunity in the process, reservation at jobs should not be denied. बताना है कहाँ पे मिस्टेक है। प्रोविजन मतलब प्रावधान, वाइल जब जो प्रोविजन है किस पे, इनइक्वालिटी यानी सॉरी ऑन इक्वालिटी यानी समानता पर, और नॉन डिस्क्रिमिनेशन यानी भेदभाव नहीं करने के ऊपर, वुड प्रमोट, वो प्रमोट करेगा, इक्वल अपॉर्चुनिटी को प्रमोट करता है। इन द प्रोसेस, अगर प्रोसेस की बात करें, इस प्रोसेस में भी रिजर्वेशन एट जॉब, जो जॉब में रिजर्वेशन होता है, शुड नॉट बी डिनाइड, उस चीज़ को हमें क्या करना चाहिए था, इनकार नहीं करना चाहिए, ठीक है। यानी बहुत सारी ये होता है कि जो बहुत सारे ये होता है कि जो रिजर्वेशन होता है जॉब में, जो रिजर्वेशन होता है उस चीज़ को अच्छा नहीं मानते, बट ये कह रहे हैं कि जो आ, इक्वलिटी हो गया, समानता होनी चाहिए या फिर कोई भेदभाव नहीं करना चाहिए, वो चीज़ क्या करता है, प्रमोट करता है इक्वल अपॉर्चुनिटी को भी वो प्रमोट करेगा। तो हमें क्या करना चाहिए, हमें जो रिजर्वेशन जॉब में मिलती है उस चीज़ को हमें इनकार नहीं करना चाहिए, क्योंकि रिजर्वेशन जिससे मिल रहा है ऐसा कुछ उस पर क्या करना चाहिए, एक उस चीज़ को एक्सेप्ट करना चाहिए। मतलब जो आप कह रहे हो कि रिजर्वेशन जो जॉब में है वो चीज़ इक्वल एक टाइप से उसे इक्वलिटी की तरह लेना चाहिए या फिर उसे नॉन डिस्क्रिमिनेशन की तरह लेना चाहिए। तो आप क्या करोगे, सिंपल सा है, जब मीनिंग निकालोगे जॉब में जो भी रिजर्वेशन है, क्या बोलोगे, जॉब पर तो ही बोलोगे, जॉब में जो रिजर्वेशन मिलता है, तो यहाँ पे मैं का सेंस आएगा, तो मैं के लिए एट नहीं बल्कि इन। देखिए कितना छोटा सा एरर है, अब मीनिंग निकालोगे वैसे समझ जाओगे कि रिजर्वेशन एट जॉब्स होता है या फिर रिजर्वेशन इन जॉब्स होता है। जॉब में रिजर्वेशन होता है ना कि जॉब पर रिजर्वेशन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी में मिस्टेक था, एट की जगह यूज करना है इनका। नेक्स्ट एरर की बात करें, government has reportedly made its displeasure, displeasure मतलब होता है जिस चीज़ को हम कोई चीज़ पसंद नहीं करते हैं, displeasure known particularly on the speed and stealth, stealth मतलब कोई चीज़ छुपाना या फिर गुप्त चीज़, ठीक है, with which the negotiations are completed, which the negotiations are completed. और ये आपका करना है, कमेंट में इसको मेरे को आंसर बताना अपना, क्योंकि इस चीज़ को मेरे को पता चलेगा कि आप में से कितने लोग वीडियो को कंटिन्यू देख रहे हैं। अगर आप सीरियस हैं जो भी स्टूडेंट, तो वो इसका आंसर देने की कोशिश ज़रूर करेगा। बाकी जो है इस चीज़ का आंसर मैं आपको वहाँ पे कमेंट करके बता दूंगा लास्ट में, आ, नेक्स्ट वीडियो से पहले पहले, ठीक है। तो वहाँ पे इस चीज़ को भी आपको क्या करना है, काउंट करना है, यानी अपने मार्क्स में काउंट करना है। अगर ये चीज़ राइट होता है तो वहाँ पे इसे भी बाद में फिर आप ऐड कर लेना, या फिर आप सर्च करके कोई भी चीज़ अगर आपका लगता है कि आपको सही है, बाकी कमेंट में मैं इसका आंसर आपको बता दूंगा। ये चीज़ आपका इसलिए कमेंट में दे रहा हूँ ताकि मुझे पता चले कि कितने लोग जो हैं सीरियस हैं। सीरियस होगा तो हंड्रेड परसेंट वो इसका आंसर देगा। बाकी और नंबर भी आपको काउंट करना है। नेक्स्ट बात करते हैं, दिस विल एक्सप्लेन. अगर मैं एक चीज़ में इसमें हिंट दे दूं तो यहाँ पे हिंट दूं तो यहाँ पे जो मिस्टेक है इस वाले में वर्ब की मिस्टेक है। अब आपको सही करना है कि वर्ब की मिस्टेक देखो कौन सा वाला है, यानी has reportedly made its has वाला राइट रॉन्ग है या फिर आप क्या, क्या बोलोगे आर कंप्लीटेड रॉन्ग है, ये आपको देखना है। मीनिंग आप निकालोगे आराम से समझ जाओगे इस चीज़ को। This will explains the decision taken to impose a black a block क्या block blockade on the country in the midst of a crisis. Block blockade मतलब क्या होता है, नाकाबंदी करना। कंट्री में जो भी नाकाबंदी है in the midst of crisis, crisis के द्वारा, क्रिसिस मतलब संकट, संकट के टाइम पे, संकट के बीच में जो भी नाकाबंदी होती है कंट्री में, ठीक है, तो उस चीज़ को क्या है, जो भी एक्स, ये चीज़ उसे उस डिसीजन को क्या करता है, एक्सप्लेन करता है या एक्सप्लेन करेगा। क्या बोले, इस चीज़ को, ये इस डिसीजन को एक्सप्लेन करेगा जो भी नाकाबंदी हुई कंट्री में, आ, संकट के दौरान। तो यहाँ पे देखो कभी भी बहुत ही सिंपल एरर है, आपको पता है जब भी विल या शल यूज होता है तो उसके साथ हम क्या करते हैं, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अगर विल लिखा है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं। एक्सप्लेन, एक्सप्लेन यूज नहीं होगा, यहाँ पे क्या यूज होगा, दिस के according this will explain, this will explain ठीक है, दिस विल एक्सप्लेन, या तो ये बोलो या फिर दिस एक्सप्लेन ये बोलो, दोनों ही हमारे राइट हैं। या तो देखिए विल के साथ एक तो एक्सप्लेन यूज़ करेंगे, या तो आप बोलो कि दिस विल एक्सप्लेन या एक्सप्लेन करेगा, या आप बोलो कि दिस एक्सप्लेन या एक्सप्लेन करता है, this explains the decision taken by. तो ऑप्शन नंबर वन में आप एक्सप्लेन्स में से हटा दो, this explain, this will explain यहाँ पे राइट हो जाएगा। इस चीज़ को यहाँ पे नोट कर लेना, ठीक है। तो विल के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज होती है और इस चीज़ को भी आप नोट करना। बाकी छोटी सी मिस्टेक यहाँ पे दे रखी है इन्होंने। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे एरर की। ही बिल्ट द थिएटर, उसने जो थिएटर बनाया था एज ए ट्रिब्यूट, ट्रिब्यूट करने के लिए, श्रद्धांजलि के लिए, किसे, अपने जो आ, उसकी जो रूटिंग्स है उस चीज़ को, and the thought of it out outlasting him वो surely have given him the greatest joy. आप में से बहुत सारों का जो एरर जाएगा यहाँ पे वन टू थ्री फोर कौन से पार्ट में जा रहा होगा, तो देखना यहाँ पे कहाँ पे आ रहा है। ही बिल्ट, उसने जो थिएटर बनाया था उस चीज़ को उसने श्रद्धांजलि दी के तौर पे अपने ट्रिब्यूट किया था किस चीज़ को, अपने जो उसकी रूटिंग्स नहीं होता है, उसकी जो रूट्स थे उस चीज़ को, उसकी जो जड़ें थे उसको, क्या आएगा यहाँ पे, रूट्स हमारा राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर वन में मिस्टेक है, रूटिंग्स नहीं रूट्स आप करोगे तो मीनिंगफुल होना यहाँ पे सेंटेंस बनेगा और ऑप्शन नंबर वन में मिस्टेक है। डाउट होता है तो उस चीज़ को पूछना, वहाँ पे एक्सप्लेन कर दूंगा। बाकी और में किसी में डाउट लगता है, किसी और पार्ट में आपको मिस्टेक लगती है तो वो कमेंट में आप कमेंट में उस चीज़ को मुझे बता सकते हैं। बाकी ऑप्शन नंबर वन में रॉन्ग है और क्या है, रूटिंग्स नहीं बल्कि रूट्स यहाँ पे राइट यहाँ पे आएगा। As several studies shows over the years, the annual data is useful reviewing trends of extreme events. As several datas, जो बहुत सारे जो डाटाज हैं, जो स्टडी हैं, बहुत सारी जो स्टडी है shows over the years, over the years मतलब, ओवर द ईयर्स मतलब पिछले कुछ सालों में जो भी स्टडीज़ हुई हैं, ओवर द ईयर्स मतलब पिछले कुछ सालों में सेवरल स्टडीज, वो जो भी स्टडी हुई है उनसे हमें वो क्या दिखाते हैं, वो इस चीज़ को दिखाते हैं जो एनुअल डाटा इज़, देखिए डाटा हम यूज़ करते हैं, डाटा ये प्लूरल फॉर्म में भी यूज होता है डाटा, यानी डाटा हमारा प्लूरल हो गया, इसका डाटा का सिंगुलर क्या यूज़ करते हैं, डेटम, डेटम यूज़ करते हैं। बट द एनुअल डाटा, देखिए डाटा से पहले उसने यूज़ किया द एनुअल, यानी जो उसका वार्षिक, या एक टाइप से क्या हो गया, इस चीज़ को जो सेंस होना द एनुअल डाटा, ये सेंस हमारा बन जाएगा सिंगुलर का। तो यहाँ पे तो आप डाटा आर मत करना, इजी सही है, वहाँ पे कोई मिस्टेक नहीं है। इज यूजफुल, यूजफुल है किस चीज़ के लिए, जो एक्सट्रीम इवेंट्स होता है उनके रिव्यू के लिए। तो पिछले कुछ सालों से जो भी स्टडीज़ हुई है, तो पिछले कुछ सालों से, तो यानी जो चीज़ ये स्टडीज़ क्या हो गई, हो चुकी है। तो यहाँ पे क्या है, सोच यूज़ नहीं होगा बल्कि क्या हो जाएगा, हैव शो की थर्ड फॉर्म क्या होगी, शोन, हैव शोन, यहाँ पे राइट हो जाएगा। As several studies, studies plural हो गया तो प्लूरल के अकॉर्डिंग यहाँ क्या होगा, हैव शोन, शो की थर्ड फॉर्म क्या होगी, शोन ओवर द ईयर्स, पिछले कुछ सालों में जो भी स्टडीज़ हुई हैं उससे शो हुआ है, यानी उससे आ, उसने दिखाया है क्या जो एनुअल डाटा है वो यूज़फुल होता है किसमें, रिव्यू करने के लिए, रिव्यू में किसके रिव्यू में, एक्सट्रीम इवेंट्स के। तो ऑप्शन नंबर वन में मिस्टेक आप करना, हैव शोन राइट करना सोच की जगह। नेक्स्ट हम बात करते हैं the most effective measure to keep keep our road safe is enforcement of rules with zero tolerance to any violate rule. जो सबसे इफेक्टिव जो मेजर है इस चीज़ को क्या, वो क्या है कि अपने जो रोड्स है उसे सेफ हम कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, इन्फॉर्मेंट्स ऑफ रूल, ठीक है, इन्फॉर्मेंट्स ऑफ रूल यानी हम जो रूल है उसे लागू करके, यानी जो रूल है उसे लागू करके, और कैसे रूल रूल लागू करके, कैसे, विद टॉलरेंस यानी बिना किसी आ, शर्त के। एक्सेप्ट विद टॉलरेंस मतलब कुछ भी हो, किसी भी कंडीशंस में हो, अगर वो रूल को तोड़ता है तो उसे जो है सज़ा मिलेगी, यानी विद टॉलरेंस यानी एक टाइप से कहते हैं बिना किसी हमदर्दी के या बिना किसी दर्द के, द, सॉरी दया के, या फिर बिना किसी कंडीशंस के उस पर क्या होगी, कार्रवाई होगी। अगर वो क्या करता है, इंफॉर्मेशन ऑफ रूल यानी आ, जो हमने जो रूल बनाए हैं आ, उनको क्या करता है, टू एनी वॉयलेट रूल, यानी वो किसी भी नियम का क्या करता है, उल्लंघन करता है। तो यहाँ पे देखिए वॉयलेट तो हमारा वर्ब हो गया, टू एनी क्या यूज़ करना पड़ेगा, वॉयलेशन ऑफ रूल, यानी किसी भी नियम का उल्लंघन, किसी भी नियम को अगर वो तोड़ता है तो उस पे विद जीरो टॉलरेंस क्या होगी, कार्रवाई होगी। तो ऑप्शन नंबर थर्ड में मिस्टेक है और क्या करना पड़ेगा, with zero tolerance to any violation of violation of rule यहाँ पे राइट हो जाएगा। ठीक है, वॉयलेट यूज़ नहीं करना पड़ेगा, वॉयलेशन ऑफ रूल्स यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं सेवरल प्रोवाइडर्स, कुछ प्रोवाइडर्स हैं can not stand in the way. Stand in the way यानी आ, किसी चीज़ के रास्ते में आना या रुकावट बनना। तो सेवरल कुछ प्रोवाइडर्स जो हैं, जो प्रोवाइडर्स हैं वो जो प्रोवाइडर्स हैं वो रुकावट नहीं बन सकते हैं, बाधा नहीं बन सकते हैं कंज्यूम कंज्यूमर्स कंज्यूमर्स के, ठीक है, रास्ते में या कंज्यूमर्स के रास्ते में वो क्या रुकावट नहीं बन सकते हैं जो प्रोवाइडर्स होते हैं, या फिर उन्हें रुकावट किस में नहीं बन सकते हैं, एक्सेस टू कंटेंट, उन्हें कंटेंट पहुँच उन्हें कंटेंट तक पहुँचने में, यानी जो कंज्यूमर है वो कंटेंट तक पहुँच सकते हैं और उसमें प्रोवाइडर्स जो है उन्हें रोक नहीं सकता है। It should have being provided without any hindrance. तो यह उन्हें प्रोवाइड करना चाहिए बिना किसी बाधा के। तो ये चीज़ उन्हें प्रोवाइड करना चाहिए बिना किसी बाधा से। इसमें प्रोवाइडर्स जो है, जो कंज्यूमर है, उन्हें रोक नहीं सकता कंटेंट तक पहुंचने में, ये उनका राइट्स है, आप एक टाइप से कह सकते हो, या ये चीज़ उन्हें प्रोवाइड करनी चाहिए बिना किसी बाधा में। अब यहाँ पे देखोगे आप ऑप्शन नंबर बी में, ऑप्शन नंबर बी में देखिए शुड हैव, अब शुड हैव यूज़ कर रहा है, सिंपल सी बात है, शुड हैव यूज़ कर रहा है तो वर्ब की थर्ड फॉर्म भी आएगी, तो यहाँ पे बीइंग तो हमारा वैसे ही नहीं आएगा, शुड हैव के साथ थर्ड फॉर्म आएगा ना, तो यहाँ पे बीइंग तो हमारा वैसे ही रॉन्ग है। तो इसकी आ, अगर आप मीनिंग के अकॉर्डिंग देखें तो उन्हें जो है बिना किसी आ, बाधा के या बिना किसी रुकावट के उन्हें ये चीज़ प्रोवाइड करनी चाहिए। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, शुड बी, क्या हो जाएगा राइट, शुड बी। और वैसी मिस्टेक आप पता कर लोगे, मिस्टेक तो आप वैसे ही देख लोगे, बहुत ही ईजी था। शुड हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं ना कि बीइंग का, तो इसको राइट अगर सही करना है तो हमें यूज़ करना पड़ेगा शुड बी। तो it should be provided without any hindrance, right हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब आपको क्या करना है, जितना भी आपका स्कोर है वो चीज़ मुझे कमेंट करके बताना, और इतना आप सपोर्ट करते हैं वीडियो को कंटिन्यू देखते हैं उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और इस चीज़ तरह जो है सपोर्ट करते रहिए। बाकी मैं और ठीक है, वीडियो में कोई भी अगर आपको डाउट रहता है तो उस चीज़ को कमेंट में पूछना है। बाकी मेरे जो आ, यहाँ पे टारगेट होता है कि मेरा जो लक्ष्य होता है वो आ, ये है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो यहाँ पे बनाऊँ, बट वही है आजकल थोड़ी प्रॉब्लम चल रही है टाइम की, तो इस वजह से थोड़ा वीडियो एक या दो एक ही वीडियो यहाँ पे बना पा रहा हूँ। बट मैं कोशिश करूँगा अब डेली दो या तीन वीडियो बनाने की, और दो या तीन वीडियो डेली आएंगी। बट वही है कंडीशन ये है कि आपको भी डेली दो या तीन वीडियो देखनी है, क्योंकि ये वीडियो आपकी स्टेनो के ऊपर ही रहती है। और स्टेनो अगर ड्रीम है आपका या फिर सपना है या फिर जो टारगेट आपका इंग्लिश में एट्टी प्लस का है या फिर जीके में रीजनिंग और जीके में अभी मैं इतना फोकस नहीं करा, बट मैं उनकी भी अभी धीरे धीरे वीडियो बना रहा हूँ, और जीके और रीजनिंग को भी अभी मैं स्टार्ट करूँगा। बाकी बट कंडीशन यही है कि आपका सपोर्ट होना चाहिए, मेन वो है आपको सपोर्ट, आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा इस टाइम पे ज़रूरत है। यानी आपको हर एक वीडियो को सीरियसली लेना है और हर एक को पूरा देखना है और हर एक में अपना स्कोर बताना है। इससे मुझे पता चलेगा कि कितने लोग जो हैं वीडियो को देख रहे हैं और कितने लोग जो हैं इस चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद, और इसी तरह आप करते रहिए। आप चालीस लोग पचास लोग जितने भी लोग करते हो बहुत बहुत धन्यवाद। बाकी आप कंटिन्यू देखते रहे और ऑल द बेस्ट आप सभी को। मैं तो यही चाहता हूँ आप सभी का सिलेक्शन हो और मेरे से जितना होगा उतनी मैं आप, आपकी हेल्प करने की कोशिश करूँगा। धन्यवाद। इस थोड़ा सा टाइम लिया उस चीज़ के लिए माफ़ी चाहता हूँ। धन्यवाद आपका।